जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, छत्तीसगढ़ के बालोद ज़िला में मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी की ओर से एक वैकेंसी जारी हुई है। तो इसी वैकेंसी के बारे में आज की इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी मिलने जा रही है। ठीक है, तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल वाला आइकन दबा दीजिए और साथ ही आपको हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल की लिंक और हमारे इंस्टाग्राम पेज और फेसबुक पेज की लिंक दी गई है, उसमें भी आप ज्वाइन हो सकते हैं। ठीक है, तो आइए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जो वैकेंसी है ये संविदा में है। ठीक है, ध्यान रखें ये वैकेंसी संविदा की है, रेगुलर भर्ती नहीं है। ठीक है, अगर आप इसमें आवेदन करना चाहते हैं तो आप छः नौ से, यानी कि आवेदन आपके स्टार्ट हो चुके हैं और बीस नौ दो हज़ार तेईस तक, यानी कि बीस सितंबर तक आप शाम को पाँच बजे तक आप आवेदन कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रखें कि आवेदन आपको ऑफलाइन करना होगा, तो आपको स्पीड पोस्ट करना होगा। ठीक है, तो स्पीड पोस्ट आप कहाँ करेंगे? आप करेंगे क्या कार्यालय मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी जिला बालोद, इनके नाम से आप लेटर लिख के इनको जो है पोस्ट ऑफिस के थ्रू भेज सकते हैं। ठीक है, हम बात करते हैं वैकेंसी की। तो वैकेंसी यहाँ पर बहुत सारी अलग-अलग पदों पर वैकेंसी है, जैसे मेडिकल ऑफिसर की, आपका मेडिकल ऑफिसर मेल में या फीमेल में, और क्या क्वालिफिकेशन है वो है, और कितना आपको पेमेंट मिलेगा, सैलरी वो है, और कितने पद हैं वो यहाँ पर बताए गए हैं। ठीक है, तो यहाँ पर पहली बात करें मेडिकल ऑफिसर फीमेल के तीन पद और यहाँ पर मेल के एक पद। ठीक है, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपका क्या यहाँ पर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या है। ठीक है, इसी प्रकार जब आप नीचे आएंगे तो फिजियोथेरेपिस्ट के पोस्ट हैं छः, नर्सिंग ऑफिसर के एक पोस्ट। आपका पास जो योग्यता है, आपके पास जो योग्यता है वो इनमें से आप देखते चलिए, है ना। और एक बात ध्यान रखिए कि ये पीडीएफ ना मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर डाल दूंगा, आप वहां से देख सकते हैं कौन से पोस्ट के लिए आपको आवेदन करना है, क्या उसके लिए एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है और कितनी आपको सैलरी मिलेगी। ठीक है, इस क्योंकि इसमें बहुत सारे पद हैं। देखिए, जैसे नर्सिंग ऑफिसर है, सीनियर नर्सिंग ऑफिसर है, junior secretarial junior secretariat assistant है, इसके अलावा ये भी है डाटा एंट्री ऑपरेटर का है, आपका आपका संगवारी की वैकेंसी है, ठीक है, काउंसलर की वैकेंसी है, आपका फार्मासिस्ट की वैकेंसी है, सोशल वर्कर की वैकेंसी है, लैब सुपरवाइजर की वैकेंसी है, लेबोरेटरी टेक्नीशियन की वैकेंसी है, लैब अटेंडेंट की वैकेंसी है, ओटी टेक्नीशियन की वैकेंसी है, नर्सिंग ऑफिसर की वैकेंसी है, स्टाफ नर्स की वैकेंसी है, नर्सिंग ऑफिसर की वैकेंसी है, स्टाफ नर्स की वैकेंसी है, स्टाफ नर्स, है ना, अलग अलग बहुत सारे पदों पर वैकेंसी निकाली गई है। तो आप यहाँ पर आप देखते चलिए क्या कितने पद हैं, कितनी सैलरी मिलेगी और क्या आपके पास योग्यता होनी चाहिए।
ठीक है, ये सब आपको टेलीग्राम चैनल पर ये पीडीएफ मिल जाएगा, तो आप वहाँ से देख सकते हैं। फिर स्टाफ नर्स, ठीक है, कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर की वैकेंसी है। इसके अलावा इसके अलावा ये जूनियर सेक्रेटरीट असिस्टेंट की वैकेंसी है। इसके अलावा पीर सपोर्टर की वैकेंसी है। इसके अलावा आपका सिक्योरिटी गार्ड, ठीक है, सपोर्ट स्टाफ और ब्लड बैंक काउंसलर, तो इतने सारे 85 पदों पर वैकेंसी है। ठीक है, इसमें यूआर कैटेगरी के अड़तीस पद हैं। ठीक है, तो पचासी पदों पर ये वैकेंसी निकाली गई है। आप एजुकेशनल क्वालिफिकेशन देख लीजिए, सैलरी देख लीजिए और कितने पोस्ट हैं वो देख लीजिए। ठीक है, आपको ऑफलाइन आवेदन करना है। तो एक बात आप ध्यान रखें, अगर ऑफलाइन आवेदन है तो इसमें फॉर्म भी कम पड़ते हैं, तो आपके सिलेक्शन होने के चांसेस यहाँ पर ज़्यादा रहते हैं। तो आप लोग आवेदन ज़रूर करें। ध्यान रखें ये पोस्ट संविदा की है। ठीक है, और अगर हम बात करें यहाँ पर आगे इस वैकेंसी की, तो देखिए आवेदन शुल्क की बात करें ना, तो आवेदन शुल्क अगर जिसका बेसिक, जो जिसका पेमेंट दे रहे हैं यहाँ पर, जिसका पेमेंट पच्चीस हज़ार से कम है उनके लिए सौ रुपये देना है। किसको? किसको? विकलांग को, अनुसूचित जाति को और अनुसूचित जनजाति को। इसके अलावा अन्य पिछड़ा वर्ग और महिला को दो सौ रुपये और अनारक्षित वर्ग को तीन सौ रुपये देना है। इसी प्रकार जिनका पच्चीस हज़ार से अधिक मानदेय है तो उनका दो सौ रुपये, तीन सौ और चार सौ रुपये पेमेंट करना होगा। ठीक है, फॉर्म भरने के लिए आपको डिमांड ड्राफ्ट बनवा के उसके माध्यम से आप पेमेंट कर सकते हैं। ठीक है, ध्यान रखें जो आपको सिलेक्शन होगा ना, वो तो या तो लिखित परीक्षा या तो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट या फिर क्लिनिकल स्किल बेस्ड टेस्ट के माध्यम से आपका सिलेक्शन किया जाएगा। ठीक है, और उसमें कम से कम पचास परसेंट अंक आपको लाना ज़रूरी है, अन्यथा आप अपात्र हो जाएंगे। ठीक है, तो आपके पास ये कर, तो आपको फिफ्टी परसेंट मार्क्स स्कोर करना ज़रूरी है। इसके अलावा आयु सीमा की बात करें तो आयु सीमा मिनिमम अठारह और मैक्सिमम सत्तर साल चिकित्सीय पद हेतु, और, और जो प्रबंधकीय पद हेतु है उनके लिए चौंसठ साल मैक्सिमम है। तो अगर आप इस बीच में हैं तो आप इसके लिए ज़रूर आवेदन करें। ठीक है, अगर हम बात करें आवेदन पत्र की, तो इस पीडीएफ के सबसे लास्ट पेज में आपको आवेदन पत्र मिल जाएगा, जिसको आपको भर के भेजना है डिमांड ड्राफ्ट के साथ। ठीक है, तो ये सब आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, आप वहाँ पर ज्वाइन हो जाइए, इसको डाउनलोड कर लीजिए और इस पेज का प्रिंट निकाल लीजिए। जो फॉर्म भरना है उसका प्रिंट निकाल के आप भर के भेज सकते हैं। ठीक है, आशा करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही बेल वाला जो आइकन है वो ज़रूर दबाइए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। धन्यवाद।